आजादी का अम्रित महोत्स आजादी का सफर आकाश मनी के संग भारत का शांदार स्वाधिनता संगर्ष आधोनिक विशु के महनतम संगर्षों में से एक है आकाश मनी से हम आपके लिए रोजाना ला रहे हैं इस शांदार संगर्ष की जलक आज की इस कड़ी में हम याद कर रहे हैं शहीद भोलो और मोलो को उन्होंने पूर्ववर्ती सिरोही राज में 1922 के भील गिरासिया आंदूलन में भाग लिया था बिटिश सेना के साथ लड़ाई के दौरान 12 अप्रेल 1922 को उन्होंने वीर गति प्राव्त की भोलो और मोलो ने एक की आंदूलन में भाग लिया था जो सरकारी अधिकारियों द्वारा जनजातिय लोगों के उत्पीडन का विरोध करने के लिए शिरू किया गया था इस आंदूलन के माध्यम से अत्यधिक उची राजस्व दर असिरोही राजे में जबरन मजदूरी के संबंद में जनजातिय लोगों की शिकायते दूर करनी की मांग की गई थी रोहेरा के भील और चंदेल, गिर्वार तथा सैवा के पडोसी गाउं के निवासियों ने राजे की देंदारियों को चुकाय बिना अपने खेतों से फसल नहीं ले जाने का आदेश का उलंगन किया जनजातिय लोगों की भील एकत्र होने का समाचार सुनकर राजे की सीना और अंग्रेजों के दोसो सैनिक मेजर रिचर्ड्स के नेत्रित्व में मौके पर पहुँचे और भील को तितर बितर होनी की चेतावनी दिये बिना ही 12 अप्रेल 1922 को गोलीबारी शुरू कर दी अंधा धुन्द गोलीबारी में भोलो, मोलो और कई अन्य गिरासिया अंदोलनकारी वीर गती को प्राप्त हुए गोलीबारी के साथ साथ बिटिश सेना ने गाउं को लूटा और आग लगा दी इन महान वीरों को हमारा नमन हम वीर सारजा का भी स्मरण कर रहे हैं उन्होंने 1857 में भारत के प्रथम स्वेतंतरता संग्राम में भाग लिया था उन्हें 1857 में आजीवन कैद के सजा दी गई 12 अप्रेल 1869 को अनमान द्वीब समू में उनका निधन हो गया भारत मा के महान सपूत को हमारा नमन आज हम राष्ट्रवादी इत्यासकार राखाल दास बंधो पाध्याय को भी याद कर रहे हैं उनका जन्म 12 अप्रेल 1885 को बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले में हुआ था उन्हें खुदाई के जरिये सिंदु घाटी सभ्यता के प्रमुकिस्थल मुहन जोदाडों की प्राचीनता की खोज के लिए जाना जाता है राखाल दास ने कोलकाता में भारतिय संगरहाले भारतिय पुरातत्व सर्विक्षन और काशी हिंदो विशविद्याले में काम किया वे भारतिय सभ्यता के व्यापक विचार वाले राश्ट्रवादी इतिहासकार थे प्राचीन शिलालेखों के अध्यान और पुरालेखों के क्षेत्र में राखाल दास का योगदान अप्रतिम है शिला लिखों और पांडू लिपियों के आधार पर बांगला लिपी के विकास का पता लगाने के लिए बांगला लिपी के उद्गम के बारे में उनका कारे अग्रणी था राखाल दास ने मुद्रा संग्रहन, प्राचीन और मध्यकालिन भारत के सिक्कों के महत्वपून विशलिशन और व्यज्यानिक अध्यन के क्षेत्र में भी काम किया बंधुपाध्या को महन जोदाडों में बौध काल से पूर्व के कलक्रित्यों के खुदाई और महन जोदाडों तता हडपा स्थलों के बीच उलेखनिय समानता के लिए भी जाना जाता है उनकी खोज के कारण दोनों स्थलों के खुदाई की गई सभ्यता के बारे में उनकी व्याख्या और विशलिशन अनेक आलेखों और पुस्तकों में प्रकाशित हुए जिन में एन इंडियन सिटी 5000 एगो मोहन जोदाडो इन बांगला और मोहन जोदाडो अफ फॉर्गेटन रिपोर्ट प्रमुख है उन्होंने कई एतिहासिक उपन्यास भी लिखे राखाल दास ने प्राचीन और आरंभिक मध्यकालीन प्रतिमाओं और असम में प्राचीन इमारतों के पुरावशेशों पर भी कारे किया तथा तेजपुर के निकट दाह परवतिया में मंदिर के खंडहर के दर्वाजों चोखटों की काश्ट कला की खोज की राखाल दास जीवन के अंत समय तक भारत के एतिहासिक आश्चर्यों की खोज करते रहे। 23 मई 1930 को 45 वर्ष की आयू में उनका निधन हो गया। महान राश्ट्रुवादी को हमारा शत्शत्नमन। हम वीर धर्म छोटा पहाड़िया को भी श्रधान जले अर्पित कर रहे हैं। वे वर्तमान जारखंड के संथाल परगना के निवासी थे। उन्होंने 1942 में भारत छोडो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। आंदोलन के दोरान उन्हें किरफ्तार कर लिया गया। 12 अप्रेल 1943 को दुमका जेल में उनका निधन हो गया। मात्र भूमी के वीर सपूत को शत्शत नमन। आज बस इतना ही आजादी का सफर आकाश्वनी के संग कल फिर मिलेंगे नई कड़ी के साथ। आज बस आजादी के साथ।